फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल jiwan ke rang Nidhi ke sang में। फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं आपके लिए एक यूज़फुल सा वीडियो लेकर आई हूँ और आज मैं वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ ओल्ड बैंगल Reuse ideas. जी हाँ फ्रेंड्स, हमारी bangles रखी रखी सालों हो जाते हैं, उनमें से कुछ bangles के कलर भी चले जाते हैं, शाइन चली जाती है, लेकिन हमारा मन नहीं होता उसे फेंकने का, या समझ नहीं आता कि इसे कहाँ फेंकें। तो फ्रेंड्स, इसी तरह के कुछ क्वेश्चन हमारे दिमाग में होते हैं कि हम इसे Reuse कैसे करें। तो आज मैं आपके साथ ओल्ड बैंगल के Reuse के कुछ आइडियाज़ लेकर आई हूँ और जो कि बिल्कुल उनमें से कुछ आइडियाज़ तो ज़ीरो बजट है, मतलब आपको उसमें कुछ भी खर्च नहीं करना है और आपकी ओल्ड बैंगल आप Reuse कर पाएंगे और अपने घर की कुछ पुरानी चीज़ों को नया भी बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। लेकिन हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगी वीडियो को पूरा देखिए, पसंद आता है तो दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और मेरे नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं।
सो फ्रेंड्स, ये मेरे पास मेरी कुछ old bangles पड़ी हैं और इनमें से कुछ bangles का आप देख पा रहे होंगे कि इनकी शाइन भी चली गई है। तो अब मेरे पास, मैंने सोचा अब इसका क्या करें, समझ नहीं आ रहा था इसे कहाँ फेंके, तो देखते हैं। और यही सिचुएशन आपके साथ होती है, तो चलिए देखते हैं इसका मैंने क्या किया। सबसे पहले तो ये bangles मैंने कलेक्ट करी और इसे एक पॉलीथिन में रख लिया। उसके बाद हम इसे टॉवल में लपेट लेंगे और टॉवल में लपेट के इसे हैमर की मदद से bangles को तोड़ लेंगे। तो ये एक सेफ़ साइड मैं बता रही हूँ, जैसे आप खाली बैठ कर करेंगे तो कांच इधर उधर फैलने का डर रहेगा, तो इससे सेफली आपकी bangles जो है वो टूट जाएंगी। तो ये मेरे पास कुछ broken bangles मिल गई है मुझे, मतलब ब्रेक कर लिया है मैंने bangles को। अब मेरे पास ये टी कोस्टर पड़ा हुआ था पहले का, जो बिल्कुल भी अट्रैक्टिव नहीं है और ये टेबल में रखने में भी अच्छा नहीं लगेगा। तो अब इसको हम थोड़ा सा मैंने नया लुक दिया कि इसमें एक टी कोस्टर में फेविकोल लगाकर सारी जो broken bangles थी उनको अरेंज कर दिया, स्टिक कर दिया। ये अब आपके ऊपर है कि आप कलर कॉम्बिनेशन देख सकते हैं, डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। और इस तरह से आपका ज़ीरो बजट में आप जो है अपने टी कोस्टर को एक न्यू लुक दे सकते हो। और अगर आपके पास टी कोस्टर नहीं भी है तो आप स्क्वायर शेप में कार्डबोर्ड को कट करके इस तरह से नया टी कोस्टर बना सकते हैं। तो यहाँ पर यहाँ मैंने दिया रख दिया है, वैसे ये बहुत अच्छा टी कोस्टर है। दूसरा है कि bangles को आप स्टिक कर लीजिए फेविक स्टिक या फेविकोल किसी भी गम की मदद से, और इस तरह स्टिक करके आप अपने लिए बना सकते हैं tea light candle, tea light candle holder. अब जैसे लास्ट दिवाली गई है, अब क्रिसमस आने वाला है या न्यू ईयर है, तो जब कभी भी आपको कैंडल लाइट करनी है तो आप इस तरह से, ये मैंने और दो बना लिए हैं टी लाइट कैंडल होल्डर, तो आप इस तरह से अपने कैंडल लाइट को जो है ब्यूटीफुल बना सकते हैं, इन्हांस कर देते, कर देता है क्योंकि ये टी लाइट कैंडल होल्डर। अब है आप इस तरह से अपने पुरानी bangles का यूज़ कर सकते हैं, इस तरह से टाई अप करके बाहर या अंदर आपके घर में कोई फंक्शन हो, शादी ब्याह का, हल्दी या mehandi के फंक्शन को में डेकोरेशन में ये बहुत अच्छा लगता है। या फिर आपके पास कोई वास पड़ा हो, आप इस तरह अपने पुरानी bangles को कलेक्ट करके कुछ उसमें डेकोरेटिव पीस बना सकते हैं, तो देखने में ये बहुत ही सुंदर लगता है। तो यहाँ पर मैं आपको सारे ज़ीरो बजट वाले आइडिया शेयर कर रही हूँ। ये फ्रेंड्स, ये मैंने अपने घर का मिरर जो उसका जो आउटर एरिया था वो काफ़ी पुराना हो गया था, तो उसे मैंने ब्रोकन बैंगल से डेकोरेट किया है। आप अपने लिए कार्डबोर्ड पर इस तरह से डेकोरेट बैंगल को अरेंज करके अपने लिए फ़ोटो फ्रेम बना सकते हैं, या आपके घर पर कोई लैम्प शेड है पुराना पड़ा हुआ है तो आप उसे न्यू लुक दे सकते हैं। तो ये थे सारे आइडिया आप ओल्ड बैंगल को कैसे you Reuse करें। तो I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you.